Hello friends, welcome to my channel online learning website. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे कि आप किस तरह से अपने मोबाइल को pc में कनेक्ट कर सकते हैं एज अ माइक। दोस्तों, pc में अगर आपको माइक चलाना है और आप अपने स्मार्टफोन को एज अ माइक यूज़ करना चाहते हैं तो इस application का आप यूज़ कर सक-, कर सकते हैं, जिसका नाम है वो माइक फ्री माइक्रोफोन। दोस्तों, इस application की मदद से आप अपने स्मार्टफोन को एज अ माइक यूज़ कर पाएंगे। इसके लिए दोस्तों सबको आप सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको ओ माइक गूगल पर सर्च करना है और इसका वेबसाइट आ जाएगी। उसकी वेबसाइट ओपन करने के बाद आपको किसी इस तरह से यूजर इंटरफेस मिलेगा, जहाँ पर आप देख सकते हैं फीचर्स में आपको वो माइक ऐप, वो माइक क्लाइंट, वो माइक वर्चुअल डिवाइस के बारे में यहाँ पर डिटेल दी जा रही है। और इसका कनेक्टिविटी आप यहाँ देख सकते हैं, वो माइक ऐप आपको इंस्टॉल करना है फ़ोन में और फिर आपको pc में तो वॉइस डेटा आप अपने मोबाइल फ़ोन से जो भी बोलेंगे वो सिंपल आपको ये वो माइक कन्वर्टर के थ्रू आपका जो ये ऐप है, इस ऐप की मदद से आप अपने मोबाइल फ़ोन को एज अ माइक यूज़ कर पाएंगे और इसको साथ ही साथ अपने pc में आप रिकॉर्ड भी कर पाएंगे। तो आप देख सकते हैं वो mic app, phone, voice data, वो mic client, app one, app two, dash app and user, वो माइक वर्चुअल डिवाइस कंप्यूटर। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मेन फीचर्स में होगा आपको दिखा दे तो यहाँ देख सकते हैं wireless microphone without any cost can be used with any program on PC just like a real microphone, very short lag and easy to configure and use, supports auto reconnection when your PC reboots, support multiple connections method, USB, Bluetooth, Wi-Fi and Wi-Fi direct. यानी आप अपने मोबाइल फ़ोन को आप USB के थ्रू भी कनेक्ट कर सकते हैं माई और साथ ही साथ ब्लूटूथ और वाईफाई, तीनों ऑप्शन दे सकते हैं, USB, Bluetooth, WiFi and WiFi direct also. And this is the audio format, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके दोस्तों आपको सिंपल यहाँ पे ऐप देखोगे तो यहाँ पे आपको इस pc के लिए सेटअप फाइल मिल जाएगी, वो माइक क्लाइंट फॉर विंडोज़, और यहाँ पे वर्जन इसका 4.7। इंस्टॉल ड्राइवर ऑन pc, इसका वर्जन दे सकते हैं 1.6। इन दोनों को आपको जल्दी इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आप यहाँ पे देखोगे तो डिवाइस मैनेजर में आपको यहाँ पर सेटिंग दिखाई देगी वो माइक डिवाइस के नाम से। यूज़र गाइड जैसे मैंने आपको बताया आपको WiFi, USB, Bluetooth, WiFi and WiFi direct applications. सिर्फ यहाँ पे आप देखेंगे। और अगर आपको यूएसबी के थ्रू यूज़ करना है तो आप सिंपली क्या करेंगे, यूएसबी डीबगिंग ऑप्शन ऑन कर लेंगे। यूएसबी डीबगिंग ऑप्शन आपको अबाउट फ़ोन सेक्शंस में आसानी से मिल जाएगा। आप चाहे बिल्डअप वर्जन या सॉफ्टवेयर पर ऑप्शन पर ओपन करके अपना यूएसबी डीबगिंग ओपन कर सकते हैं।
इनेबल यूएसबी डिबगिंग करने पर ही आपका ये जो है ये वर्क करेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कॉन्फ़िगरेशन ट्रांसपोर्ट मीडियम जो मैंने आपको बताया, तो सिंपल आपको ये चीज़ें यूज़ करनी है। आप इसको आप लॉन्च करेंगे, लॉन्च करने के बाद आपको कनेक्शन पे जाना है। कनेक्शन पे आपको आपका मेथड यूज़ करना है कि आप किस मेथड से कनेक्ट कर रहे हैं, यूएसबी थ्रू, वाईफाई के थ्रू या वाईफाई डायरेक्ट के थ्रू। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से कुछ फीचर्स रहेगा आपका। तो ये मैंने आपको बताया कि आप किस तरह से अपने स्मार्टफोन को कनेक्ट कर सकते हैं as a mic with the help of वो mic application. तो इस एप्लीकेशन के थ्रू आप अपने स्मार्टफोन को एज अ mic यूज़ कर पाएंगे, जो कि बहुत ही सिंपल मेथड है। Thanks for watching and sharing.